जय हिंद, welcome to augastu learning. और आज हम लोग Current Affairs टुडे की एक नई श्रृंखला के साथ यहाँ पे उपस्थित हुए हैं जिसका नाम है agnipath मिथ एंड फैक्ट। तो यहाँ पे आज जो बातें बताई जा रही हैं वो तथ्यों को लेकर के हैं और उनके साथ जो भ्रामक प्रचार हुए हैं उनको दूर करने की यहाँ पे कोशिश की जा रही है। हिंदुस्तान के जो भी युवा सेवा में जाना चाहते हैं या सेना में जाना चाहते हैं, देश की सेवा करना चाहते हैं, उनको एक चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर कर लेनी चाहिए कि जो ये अभी नया अग्नि मिशन आया हुआ या agnipath के ऊपर जो काम हो रहा है, इसका उद्देश्य ये नहीं है कि यहाँ के युवाओं के उनकी मनोदशा से छेड़छाड़ किया जाए, बल्कि सेना में एक नए बदलाव को लेकर के है। और ये बदलाव क्या है उन सभी बातों की परिचर्चा आज हम लोग Current Affairs टुडे की नई श्रृंखला में करने वाले हैं। तो पहले यहाँ पे एक चीज जान जाइए कि आज हम जो आज बातें करने वाले वो फैक्ट को लेकर के हैं और इसकी रियलिटी को लेकर के हैं। तो इसी क्रम में यहाँ पे जो राष्ट्रीय एकीकरण की बात की जाती है, राष्ट्र निर्माण की बात की जाती है या सशस्त्र बलों में बदलती परिस्थितियों और जरूरतों की जो बात की जा रही है, सर्वश्रेष्ठ युवाओं की बात की जा रही है, युवा ऊर्जा की बात की जा रही है, स्किल इंडिया का लाभ उठाने की जो बात की जा रही है, तो इसके व्यक्तित्व में ये सारी बातें एक सुनहरे अवसर के रूप में हैं। आत्मसात करने में, युवा को सक्षम बनाने में और समाज में जुड़ने से भी सक्षम होंगे और अच्छे वित्तीय पैकेज की भी बात यहाँ पर की जा रही है। तो मौका जिंदगी बदलने के लिए है। तो आइए इसकी बातें जानते हैं, इसकी मुख्य विशेषताएं जान लेते हैं क्या है। ये agnipath योजना पर आधारित ये एक मॉडल है और ये मॉडल जो आगे बनाया जाएगा इसमें वर्तमान में छियालीस हजार भर्तियां 2022 में होने वाली हैं। और सेवा करने का जो सुनहरा अवसर है तो पूरे देश में ये मेरिट के आधार पर भर्ती की जाएगी। मेरिट के आधार का मतलब ये हो गया कि पहले गोरखा रेजिमेंट हो गया, हमारा सिख रेजिमेंट हो गया, हमारे इस तरह से बहुत सारे रेजिमेंट थे, तो वहां पे कहीं ना कहीं उस क्षेत्र की बातें या उस जाति धर्म की बातें आती रहती थी। रेजिमेंट की अब व्यवस्था को समाप्त करके अग्निवीरों के तौर पर सेवा करने का सभी को मौका दिया जा रहा है। और चार साल का ये जो कार्यकाल है, इसके बाद जो रिटायरमेंट का प्रोसेस है वो उन लोगों के लिए है जो अब सेना में काम करने में सक्षम नहीं रह गए हैं, तो उनकी एक अलग व्यवस्था की गई है। जैसे जो लोग रिटायर तो सी ए पी एफ जिसे हम असिस्टेंट कमांडेंट कहते हैं, या असम राइफल्स में जो भर्ती की बात हो रही है, वहां पे भी उनके भर्तियों के लिए ऑप्शन खुले हुए हैं। इसकी सेवानिधि पैकेज है और हंड्रेड परसेंट की यहाँ पर अवसर दिए जा रहे हैं। तो वो युवा जो आज भटके हुए हैं, आगजनी का काम कर रहे हैं, लूटपाट का काम कर रहे हैं, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचा रहे हैं, उन युवाओं से अपील है कि अगर वो सेना में जाना चाहते हैं तो सेना का पहला कर्तव्य यही होता है कि हम अपने राष्ट्र को सर्वोपरि रखें और इसके साथ हम अनुशासन का पालन करें। तो यहाँ पे नेशन फर्स्ट की बात की जा रही है और केंद्रीय पारदर्शी और कड़ी प्रक्रिया के बाद ये चीजें यहाँ पर लाई गई हैं। तो यहाँ की जो बातें हैं उनको पहले देख लेते हैं। पात्रता की उम्र साढ़े सत्रह से इक्कीस, इसे अब आप तेईस मान लीजिए, इसमें कुछ बदलाव भी किए गए हैं। और भर्ती संबंधी जो भी प्रक्रिया होगी वो चार साल के लिए यहाँ पर की जाएगी।
और इसमें कोई बदलाव नहीं है। प्रशिक्षण जो होगा वो कठोर सैन्य दिया जाएगा, मतलब इसके पहले भी इसके ऊपर प्रशिक्षण का यही कारण था। और सेवा पहाड़ों से लेकर रेगिस्तान और विभिन्न इलाकों में जल, थल और वायु सभी में इस प्रकार की सेवा का योगदान ले सकते हैं। वार्षिक पैकेज की बात करते हैं तो प्रथम वर्ष का जो पैकेज होगा वो पौने पांच लाख के आसपास का होगा। चौथे वर्ष में यही पौने सात लाख के आसपास का हो जाएगा। भत्ते की बात करते हैं तो जोखिम और कठिनाई से भत्ते जो लागू होते थे वो सारे भत्ते इसमें लागू किए गए हैं। सेवा निधि की अगर हम बात करते हैं तो मासिक वेतन का 30% का योगदान देना होगा, ये हमारी सेवा निधि की बातें हैं। और सरकार के द्वारा सामान राशि का योगदान भी इसमें किया जा रहा है। चार वर्षों के बाद क्या होगा कि पौने बारह लाख की राशि मिलेगी जो आयकर से मुक्त होगी। मतलब आप समझ लीजिए कि 21 साल का कोई भी युवा है अगर, तो उसके पास 12 लाख की धनराशि अगर आ जाती तो वो कोई कम नहीं होती है। कितने आपके बीच में युवा हैं जो 21 साल की नौकरी पा गए हैं, तो ऐसे उन युवाओं के लिए जो देश में जाना चाहते हैं, देश की सेवा करना चाहते हैं, आर्मी में जाना चाहते हैं, तो उनके लिए 21 वर्ष की अवस्था में 12 लाख एक मुक्त पैकेज होगी जो इनकम टैक्स फ्री होगी। मृत्यु पर मुआवजा की अगर बात कर रहे हैं तो 48 लाख का गैर अंशदायी जीवन बीमा कवर होगा। अगर मृत्यु का मुआवजा है तो 48 लाख का पैकेज है। सेवा के दौरान अगर मृत्यु हो जाती है तो 44 लाख का पैकेज दिया जाएगा, ये अनुग्रह राशि के तौर पर होगा। तो 44 लाख यहाँ और 48 लाख यहाँ पर है। सेवा निधि की अगर बात की जा रही है तो घटक समेत चार साल तक अप्रयुक्त हिस्से का भुगतान किया जाता रहेगा। तो ये सारी प्रक्रिया है, अगर इसको आप नहीं समझे हैं तो इसको आप समझिए कि जो बदलाव किए जा रहे हैं उसमें मूलभूत परिवर्तन क्या है। हमारे देश के युवा सिर्फ चार वर्ष के ऊपर टिके हुए हैं, उनमें परिवर्तन क्या है, ये मेन खाका है जो गवर्नमेंट की तरफ से जारी किया गया है। इसको समझिए कि क्या है वास्तव में। अपंगता की स्थिति में चिकित्सा अधिकारियों के द्वारा अगर दिव्यांगता का अगर प्रतिशत की बात की जाती है तो चौवालीस, पच्चीस और पंद्रह, इसमें पचास, पचहत्तर और सौ प्रतिशत तक की अपंगता की पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई है। आप इसको देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। और जो उपद्रव आज पूरे बिहार में, पूरे हरियाणा में जो चल रहा है, इसको कम से कम रोकने की कोशिश की जाए। आगजनी या उपद्रव को फैलाने का कोई मतलब नहीं है। हकीकत को पहले समझना होगा, जो मिथक है उन्हें दूर करना होगा, सत्यता को जानिए। और जो अभी agnipath योजना आई हुई है उसमें बहुत सारे बदलाव किए गए हैं और ये सुझाव भी सेना की तरफ से है, बड़े अधिकारियों की तरफ से है। ऐसा नहीं कि सरकार ने कोई एक नया कदम उठाया है। कार्यकाल पूरा होने पर क्या होगा, चार साल पूरा होने पर सभी उम्मीदवार सेवा निधि के हकदार होंगे, इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। और प्राप्त कौशल प्रमाण पत्र उच्चतर शिक्षा क्रेडिट का यहाँ पे प्रावधान भी किया गया है। सेंट्रलाइज पारदर्शी स्क्रीनिंग योग्यता और सेवा के दौरान प्रदर्शन के अधिकार का भी आकलन किया गया है। सौ प्रतिशत अग्निवीर नियमित कैडर में भर्ती के लिए अपनी स्वेच्छा से आवेदन कर सकते हैं, इसमें भी कोई फेरबदल बदलाव नहीं है।
एक केंद्रीकृत पारदर्शी और कठोर प्रक्रिया से इसमें चयन होगा और नियमित कैडर में भर्ती होने पर नियमित सैनिक तौर पर निर्धारित वेतन मौजूदा नियमित पेंशन के आधार पर ही है, इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। तो यहाँ जो बातें हैं उनको जानने के लिए कुछ चीज़ें जरूरी हैं, क्योंकि अगर आप ये नहीं समझ रहे हैं तो आपके साथ अपने साथ खुद धोखा कर रहे हैं। अगर हम मिथक की बात करते हैं और इसके तथ्यों की बात करते हैं तो दोनों देख लीजिए। अगर मिथक यही कि सशस्त्र बलों के पूर्व अधिकारियों से कोई बात पर नहीं लिया गया है तो ये गलत है। सही क्या है? यह प्रस्ताव सैन्य विभाग के सैन्य अधिकारियों द्वारा तैयार किया गया है और सरकार का ही ये एक हिस्सा है। दूसरे मिथक की बात करते हैं कि अगर इनसे कोई परामर्श नहीं लिया गया है अधिकारियों से तो ये भी गलत है। कई पूर्व अधिकारियों ने इस योजना के फायदे बताए हैं और इसका स्वागत भी किया है। तो ये बातें गवर्नमेंट की तरफ से भी हैं और सरकार के जो हमारे संगठन हैं उनकी तरफ से भी किया गया है। अगर हम मिथक की बात करते हैं तो 21 साल के युवा सेना के लिए अपरिपक्व और अपौरुषेय हो जाएंगे, ये चीजें गलत हैं। जो सत्यता है उसको समझिए। किसी भी समय अनुभवी लोगों की तुलना में युवाओं की संख्या अधिक नहीं होगी। वर्तमान में योजना के तहत लंबे समय तक युवाओं और अनुभवी सुपरवाइजरी का एक रैंक अनुपात होगा और ये 50-50 का रहेगा। अब इस मिथक को भी दूर करते हैं। अग्निवीर आतंकवादियों से मिलकर समाज के लिए खतरा उत्पन्न कर सकते हैं, ये चीजें गलत हैं। सही क्या है? या भारतीय सशस्त्र बलों के लोकाचार और मूल्यों का अपमान है। तो इसको फिर समझिए कि हमारे देश में जो इस समय अग्निपथ योजना को लेकर के जो बवाल चल रहा है उसको समझिए, उसके मिथक को दूर कीजिए, इसके तथ्यों को समझिए। इस मिथक को भी दूर करते हैं। अग्निवीर आतंकवादियों से मिलकर अगर समाज में खतरा उत्पन्न करते हैं तो ये चीजें गलत हैं, क्योंकि जिन युवाओं ने 4 साल तक यूनिफॉर्म में देश की सेवा की है वे जीवन भर अपने देश के लिए प्रतिबद्ध रहेंगे। यही सत्य है, इसमें कोई भी बुराई नहीं है। मिथक की अगर हम बात करते हैं तो ये भी गलत है कि अग्निवीर आतंकवादियों से मिलकर समाज के लिए खतरा उत्पन्न करेंगे। यहाँ तक कि अभी भी सशस्त्र बलों में हजारों की संख्या में जवान रिटायर होते हैं, लेकिन उनके राष्ट्र विरोधी ताकतों से जुड़ने का कोई उदाहरण अभी तक फिलहाल नहीं मिला है। भविष्य में जो चीजें होंगी वो आपके सामने होंगी। इसी में इस मिथक को भी दूर करते हैं, या सशस्त्र बलों की गुणवत्ता को नुकसान पहुंचाएगा, ये चीजें बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि भारतीय सेना हो, नेवी हो या हमारे एयरफोर्स है, सबकी अपनी अपनी विशेषताएं हैं। सत्यता क्या है? अल्पकालिक भर्ती की ऐसी प्रणाली अधिकांश देशों में मौजूद है और इसको आप समझिए, सिर्फ भारत ही नहीं, भारत के बाहर के भी देश में इस तरह की सेवाएं हैं, देशों में मौजूद है, जिसे पहले से ही परखा जा चुका है। यह युवा और सशक्त सेना दोनों के लिए बेहतर माना जाता है, इसी वजह से यह कार्य किया जा रहा है। इस मिथक को भी दूर कर देते हैं। या सशस्त्र बलों की गुणवत्ता को नुकसान पहुंचाएगा, बिल्कुल गलत। सत्यता क्या है उसको समझिए। इसके अतिरिक्त 4 साल बाद सेना में फिर से उन्हें शामिल करने से पहले अग्निवीरों के प्रदर्शन की जांच की जाएगी। ये आप बहुत अच्छे से समझ लीजिए, जो युवाओं को नहीं पता है उसकी है। चार साल के बाद फिर से क्या होगा कि उनके प्रदर्शनों की जांच की जाएगी। इसीलिए सेना को सुपरवाइजरी रैंकों के लिए जांचे और परखे जवानों मिल सकेंगे। तो ये अगर हो रहा है तो इसमें क्या बुराई है? देश की अगर रक्षा और सुरक्षा की बात हो रही है और जिनकी सुरक्षा जवानों के ऊपर है, तो ये चीज़ें वास्तव में होनी चाहिए। ये कोई टीचरी नहीं है, मतलब टीचर वाला काम नहीं है, अध्यापक वाला काम नहीं कि एक बार पढ़ लिए जिंदगी भर चल रही है। यहाँ देश की सुरक्षा की बात की जा रही है। इस मिथक को भी दूर करते हैं। Agnipath योजना के कारण युवाओं के लिए अवसर कम हो जाएंगे, यह बिल्कुल गलत है। सत्यता क्या है? युवाओं के लिए सशस्त्र बलों में सेवा के अवसरों में वृद्धि होगी। आने वाले वर्षों में सशस्त्र बलों में मौजूदा भर्ती का लगभग तीन गुना अग्निवीरों की ही भर्ती होने वाली है, क्योंकि दो हज़ार बाईस में ही मोदी गवर्नमेंट ने कहा है कि छियालीस हजार भर्तियां होंगी। क्या इससे पहले इतनी भर्तियां होती थी? बिल्कुल नहीं होती थी। इस मिथक को भी दूर करते हैं। इक्कीस साल के युवा सेना के लिए अपरिपक्व और अविश्वसनीय है, बिल्कुल गलत। सत्यता क्या है उसे समझिए। दुनिया भर की अधिकांश सेनाएं अपने युवाओं पर निर्भर हैं, इस वजह से गवर्नमेंट कोई भी इस तरह का कार्य नहीं करना चाहती है और यही इसकी सत्यता है। अगले क्रम में आते हुए इस मिथक को भी दूर करते हैं और इसकी सत्यता को समझते हैं। इक्कीस साल की युवा सेना के लिए अपरिपक्व और अविश्वसनीय है, ये बिल्कुल गलत है। सत्यता क्या है? किसी भी समय अनुभवी लोगों की तुलना में युवाओं की संख्या अधिक नहीं होगी। वर्तमान योजना के तहत लंबे समय तक युवाओं और अनुभवी सुपरवाइजरी रैंक का जो अनुपात है वो पचास पचास ही रहेगा, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। इस मिथक को भी दूर करते हैं। अग्निवीरों का भविष्य असुरक्षित है, बिल्कुल गलत। सत्यता क्या है उसे समझिए। नौकरी के इच्छुक युवाओं को सी ए पी एफ, जिसे हम असिस्टेंट कमांडेंट कहते हैं, और राज्य पुलिस में प्राथमिकता, मतलब अगर इसके बाद दूसरी सेवाओं में भी जाना चाहते हैं तो ये इसमें आपको वेटेज मिलेगा, अधिकार मिलेगा, अधिभार मिलेगा और उसमें प्राथमिकता दी जाएगी। अन्य सेक्टरों में भी उनके लिए कई अवसर और द्वार खोले जा रहे हैं, ये इसकी सत्यता है, इसको आप समझिए। और इस मिथक को भी दूर करते हैं। अग्निवीरों का भविष्य असुरक्षित है, बिल्कुल गलत, क्योंकि सत्यता क्या है? आगे पढ़ाई करने के लिए इच्छुक युवाओं को बारहवीं कक्षा के समकक्ष सर्टिफिकेट और आगे की पढ़ाई के लिए ब्रिजिंग कोर्स भी यहाँ पर उपलब्ध है, जो यहाँ के युवाओं को नहीं पता है। इस मिथक को भी दूर करते हैं कि अग्निवीरों का अगर भविष्य असुरक्षित है तो क्यों बता रहे हैं लोग, ये चीजें गलत हैं। सत्यता को समझिए। उद्यमी बनने के इच्छुक युवाओं को एक वित्तीय पैकेज और बैंक ऋण की सुविधा भी यहाँ पर उपलब्ध होगी, ये इसकी सत्यता है। अगली शक्तियों में आते हैं। Agnipath योजना राष्ट्र की सेवा का सपना होगा साकार, देश भर में भर्ती, चार साल का ये कार्यकाल और आकर्षक सेवा निधि का ये जो पैकेज दिया जा रहा है ये एक युवाओं को आगे बढ़ाने के लिए दिया जा रहा है और आसानी से जुड़ेंगे इसमें युवा। कारण क्या है? क्योंकि इसका वित्तीय पैकेज बहुत अच्छा है। सर्टिफिकेट और डिप्लोमा उच्च स्थिति और क्रेडिट को भी ले सकते हैं। अनुशासन, स्किल और फिटनेस पर विशेष फोकस की बात यहाँ पर की जा रही है। इसी क्रम में लास्ट है हमारा कि रक्षा सेवाओं में परिवर्तनकारी पहल है जो युद्ध की बेहतरी के लिए इसे तैयार किया गया है। रक्षा में स्किल इंडिया का इस्तेमाल किया जा रहा है, सख्त और पारदर्शी चयन प्रक्रिया को अपनाया जा रहा है। तो अगर इसमें किसी क्रम को और अगर हमें समझना है तो उसकी कुछ बातों को और अच्छे से यहाँ पर हमें क्लियर करना पड़ेगा। वो ये है कि जब कभी भी चार साल के बाद क्या करेंगे अग्निवीरों, तो उसकी भी बात सुन लेते हैं। बाकी सभी लोगों के लिए यह है लगभग बारह लाख रुपए का वित्तीय पैकेज मिलेगा और जीवन में एक नई शुरुआत कर सकेंगे। जो अपना व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं उनके लिए भी एक बैंक लोन की व्यवस्था की जाती है और इसकी प्राथमिकता भी दी जा रही है। जो आगे पढ़ाई जारी रखना चाहते हैं, कक्षा बारह के समकक्ष प्रमाण पत्र व आगे की ब्रिजिंग कोर्स की व्यवस्था यहां पर की जा रही है। जो आगे नौकरी करना चाहते हैं उनकी बात, ज्यादातर लोगों को यह पता है कि चार साल के बाद आप नौकरी के योग्य नहीं रहेंगे, बिल्कुल गलत। सही क्या है उसको समझिए। कई राज्यों में सीएपीएफ, असम राइफल्स और पुलिस व संबद्ध बलों में इन्हें प्राथमिकता दी जाएगी। इंजीनियरिंग, मैकेनिक, कानून व्यवस्था जैसे विभिन्न क्षेत्रों में कार्य का अनुभव और स्किल दिया जाएगा। प्रमुख कंपनियों और सेक्टरों जैसे आईटी, सिक्योरिटी, इंजीनियरिंग कुशल अनुशासित अग्निवीरों को प्राथमिकता देने की घोषणा पहले ही कर चुके हैं। उसके बाद सरकार ने ये योजना लागू की है। आखिरी लेकिन बेहद महत्वपूर्ण बात, एक सशस्त्र बल कर्मी का यहाँ पर आत्मविश्वास बनेगा। तो ये जो बातें की जा रही हैं वो agnipath के लिए की जा रही हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि आज के युवा जो भटके हुए हैं, जो बिहार में काम कर रहे हैं, जो इस समय उत्तर प्रदेश में हैं, उनके लिए एक सूचना के तौर पर ये चीज़ बता देना चाहेंगे कि हर एक युवा का जो सपना होता है राष्ट्र प्रेम और राष्ट्र सेवा होती है और राष्ट्र प्रथम होता है, राष्ट्र से बड़ी कोई सेवा नहीं है। तो अभी वर्तमान में कोई भी ऐसा कार्य ना करें कि आपके ऊपर कोई ऐसा एक्शन हो जाए कि आप सेना में जाने से ही वंचित हो जाएं। तो जहां पे हमारे युवा हैं उनसे यही गुजारिश है कि राष्ट्र निर्माण में योगदान दें और आई हुई नई पहल का स्वागत करें। तो आज के Current Affairs टुडे में यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में नए तथ्य और नए विश्लेषणों के साथ। तब तक के लिए augastu Learning की तरफ से जय हिंद, जय भारत।